नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi फ्रेंड्स और मैं आपका स्वागत करता हूं अपने इस वीडियो में। देखिए, ये chapter 2 है Class 7 science की किताब का, NCERT की टेक्स्ट बुक्स हम लोग डिस्कस कर रहे हैं फ्रेंड्स। इसका जो शीर्षक है वो है nutrition in animals. शुरू करने से पहले बता दूं फ्रेंड्स कि Class 7 science की सारी चैप्टर्स मैं कंप्लीट कर चुका हूं। NCERT Class 7 science की मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है अपने चैनल Harshit Dwivedi के प्लेलिस्ट सेक्शन में, आप वहां पे जाके इस वीडियो को देख सकते हैं। साथ साथ NCERT की बुक बहुत अच्छी है फ्रेंड्स, आप इनको पढ़िए। लिंक मैंने नीचे दे रखा है जहां से आप NCERT की बुक डाउनलोड कर सकते हैं, उनको पढ़ सकते हैं। ये पैसा खत्म करके, बहुत सारा पैसा खत्म करके सरकार ने बनवाई है, तो इसका इस्तेमाल करें। अब देखिए फ्रेंड्स, चैप्टर 1 में मैंने आपको बताया था कि प्लांट्स फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के थ्रू अपना खाना खुद बना सकते हैं, एनिमल्स अपना खाना नहीं बना सकते हैं। तो एनिमल्स अपना खाना प्लांट से लेंगे, या तो वो प्लांट से डायरेक्टली अपना खाना प्लांट को खा के लेंगे, या फिर एनिमल्स उन एनिमल्स को खाएंगे जो प्लांट्स खाते हैं। जैसे कि अगर आप टाइगर की बात करिए तो टाइगर नॉर्मल केसेस में वो डायरेक्ट प्लांट्स नहीं खाता है, लेकिन टाइगर डियर खाता है और वो डियर ऑब्वियसली आपका प्लांट खाते हैं। तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एनिमल्स के पास खाना कहां से जा रहा है? प्लांट्स के पास जा रहा है, प्लांट्स के पास से आ रहा है। और यही चीज ह्यूमंस पे भी लागू होती है। ह्यूमंस के पास डायरेक्टली और इनडायरेक्टली खाना प्लांट्स के पास से आ रहा है। चाहे हम सब्जी, आलू, टमाटर, गोभी खाएं, वो भी प्लांट से आ रही है। चाहे हम चिकन मटन खाएं, ऑब्वियसली उन चिकन मटन को खिलाने के लिए भी प्लांट की जरूरत पड़ेगी। अब देखिए, पहले मैंने आपको बता रखा है फ्रेंड्स कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं इंक्लूडिंग ह्यूमन बींग्स, इनको खाना चाहिए होता है अपनी बॉडी की ग्रोथ के लिए। अगर कोई टिश्यू डैमेज हो जाता है तो उसको नेचुरली फंक्शन, उसको नेचुरली रिपेयर करने के लिए और पूरी बॉडी की फंक्शनिंग के लिए। तो animal nutrition includes nutrient requirement, mode of intake of food and utilization in the body. तो यहां पे बात हो रही है एनिमल nutrition की। तो एनिमल nutrition में आपको देखना है कि भाई nutrition की रिक्वायरमेंट क्या क्या है, फिर मोड ऑफ इंटेक क्या है फूड का, फूड अंदर कैसे लिया जा रहा है और उसकी बॉडी उस चीज को कैसे यूटिलाइज कर रही है। तो चैप्टर सिक्स, सॉरी क्लास 6 में मैंने बताया था फ्रेंड्स कि फूड में बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं, याद करने की कोशिश कीजिए। तो मैंने फूड में बताया था स्टार्च होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, विटामिन होते हैं, मिनरल्स होते हैं, प्रोटीन होते हैं, यही सब चीजें मैंने आपको बताई थी। इनके टेस्ट भी बताए थे। अगर नहीं याद है तो क्लास 6 की NCERT देखिए जाके साइंस चैप्टर की। अब देखिए, कंपोनेंट ऑफ फूड में एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है कार्बोहाइड्रेट्स। और कार्बोहाइड्रेट्स सिंपल सब्सटेंसेस नहीं होते हैं, ये कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस होते हैं। कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस मतलब कि इनको डायरेक्टली यूटिलाइज या अब्सॉर्ब करना मुश्किल है, पहले इन कार्बोहाइड्रेट्स को तोड़ना पड़ेगा सिंपल सब्सटेंसेस में, और ये जो सिंपल सब्सटेंसेस को में तोड़ने के बाद आप उसको कंज्यूम कर सकते हैं। तो आप कह सकते हैं कि the breakdown of complex substances of food into simpler substances is called digestion. यानी कि खाने के कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस को सिंपल सब्सटेंसेस में तोड़ के खाने के प्रोसेस को क्या बोला जाता है? digestion बोला जाता है, हाजमे का प्रोसेस कहा जाता है।
अलग अलग ऑर्गेनिजम्स में फूड को लेने का तरीका अलग अलग होगा। जैसे अगर आप बीज की, मधुमक्खियों की, हमिंग बर्ड्स की बात करेंगे तो वो प्लांट्स के नेक्टर से अपना खाना लेती हैं। अगर आप ह्यूमंस के इन्फेंट्स की बात करेंगे या दूसरे एनिमल के इन्फेंट्स की बात करेंगे, खासकर मैमल्स में, तो वो फीड करते हैं अपने माँ के दूध पे। जो स्नेक्स होते हैं पाइथन जैसे, वो एनिमल्स को पूरा का पूरा स्वॉलो कर जाते हैं, पूरा का पूरा स्वॉलो कर जाते हैं, चबाना वबाना कुछ नहीं, पूरा स्वॉलो कर गए। और कुछ एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं जो टाइनी फूड पार्टिकल्स को फिल्टर करते हैं जो कि उनके पास पानी में तैर रहा होता है और उसको खाते हैं। तो अलग अलग तरीके हैं चीजों को खाने को। एक्वेटिक इकोसिस्टम के बारे में मैंने बताया फ्रेंड्स, वैसे तो अभी तक हमारे सामने इसमें नहीं आया, पर ज्यादातर केसेस मैंने आपको बताया कि एक्वेटिक इकोसिस्टम के बेस पे जो खाना होता है वो होता है फाइटोप्लैंक्टन। फाइटोप्लैंक्टन को जू प्लैंक्टन खाते हैं और हायर जो ट्रॉफिक लेवल में ऑर्गेनिजम्स है वो खाते हैं। फाइटोप्लैंक्टन के बारे में बता दूं फ्रेंड्स, फाइटोप्लैंक्टन प्लांट्स की तरह होते हैं, उनके पास क्लोरोफिल होता है, फोटोसिंथेसिस के थ्रू अपना खाना बनाने की ताकत होती है उनके पास। अब यहाँ पे आपको एक टेबल भरना है और ये टेबल बहुत ध्यान से भरिएगा अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। यहाँ पे कुछ आपको जानवर दे रखे हैं और उनके खाना क्या खाते हैं और उनका मोड ऑफ फीडिंग क्या है, ये आपको पता करना है फ्रेंड्स। तो कुछ चीजें तो फ्रेंड्स देखिए मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करता हूं स्नेल की बात कर लीजिए, तो स्नेल खाता क्या है, तो स्नेल में आप देख सकते हैं कि लीव्स, और वो कौन से मेथड से खाता है, तो मैं कहूंगा scraping, ये यहां नीचे लिखा हुआ है। एक्चुअली में यहां पे जो मोड ऑफ फीडिंग है वो scraping, chewing, siphoning, capturing, swallowing, capturing and swallowing एक है, sponging और sucking से। sponging क्या होता है फ्रेंड्स? sponging मैं आपको प्रोसेस बता देता हूं, फिर आप बाद में भरने की कोशिश कीजिएगा। देखिए पहले इसका sponging को तो मैं बता ही दूं, कुछ चीजें मैं आपको बता दूं। जैसे हाउस फ्लाइज होती हैं, ये हाउस फ्लाई sponging के मेथड से खाती हैं। sponging में होता क्या है कि ये हाउस फ्लाई उड़ के जगह जगह जा सकती हैं और जहां पे उनको लगेगा कि खाने लायक चीज है वहां पे वो अपना सलाइवा सेक्रीट करेंगी उस खाने के ऊपर, उस खाने को अपने सलाइवा में घोल के उसको सॉल्यूशन फॉर्म में वो सक कर लेंगी। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं sponging, जो कि हाउस फ्लाई इंप्लॉय करता है। स्नेल क्या करता है? scraping, लीव्स को स्क्रैप करके खाता है, यानी कि स्नेल ऑब्वियस बात है पूरी लीव्स नहीं खा पाएगा। स्क्रैपिंग के प्रोसेस, scraping के प्रोसेस से वो थोड़े बहुत पार्ट्स जो कि इसके काम के नहीं है उनको हटा देगा, बाकी खा लेगा। समझ गए फ्रेंड्स? तो ये मैंने आपको बहुत सारी चीजें बताई। तो scraping जो कि थोड़ा अलग सा लग रहा था वो आपको समझ में आ गया, sponging आपको समझ में आ गया, ठीक है। अब देखिए बात की जाए siphoning की, तो siphoning क्या होता है ये पता करने की कोशिश कीजिए। आपको ये बता देता हूं कि बटरफ्लाई siphoning के मेथड से खाना खाती हैं, तो siphoning के मेथड से बटरफ्लाईज खाना खाती हैं और वो फ्लावर से नेक्टर खींचती हैं, ये आपको पता है। मॉस्किटो आपको पता है फ्रेंड्स, मॉस्किटो ब्लड पीता है, और कैसे पीता है तो सक करके पीता है। डंक डालेगा आपकी स्किन के अंदर और आपके खून को सक कर लेगा। अभी बताया कि बटरफ्लाई फ्लावर्स का नेक्टर खाती है। तो कुछ चीजें मैंने आपको यहाँ पे बता दी हैं, कुछ चीजें आप अपने आप ढूँढने की कोशिश की, जैसे ईगल्स होते हैं फ्रेंड्स, स्नेक्स होते हैं, भाई ये अपने जो प्रे है, जो खाना है, उसको कैप्चर करेंगे और पूरा का पूरा सॉलो कर जाएँगे। तो ईगल्स के लिए आप कह सकते हो कैप्चरिंग एंड सॉलोइंग आ जाएगा, ठीक है, कैप्चरिंग एंड सॉलोइंग। तो ये मैंने कुछ आपको बता दिया फ्रेंड्स, बाकी आप खुद भी ढूँढने की कोशिश कीजिए। अब सब कुछ ही बता दिया तो क्या वैसे सब कुछ बता ही दिया, एंट च्यू करेगी, समझ गए। आगे चलते हैं, यहाँ पे एक बहुत अच्छा फैक्ट दे रखा है, इस फैक्ट को देखते हैं। देखिए स्टार फिश उन एनिमल्स पे फीड करती है जिसके ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट की एक हार्ड शेल है। तो वैसे तो कैल्शियम कार्बोनेट की हार्ड शेल उस एनिमल को प्रोटेक्ट करने के लिए काम आता है, लेकिन क्या करती है कि जो स्टार फिश है उस शेल को हटाएगी, फिर अपना मुँह खोल के अपने stomach को मुँह से बाहर निकालेगी, उसका stomach सीधे सीधे उस शेल के अंदर जो सॉफ्ट एनिमल था उसको अपने पास खींच लेगा, फिर वो stomach उसके मुँह के थ्रू अंदर चला जाएगा और फूड जो था वो जो एनिमल जो उठाया था स्टारफिश ने वो धीरे धीरे स्टारफिश के अंदर डाइजेस्ट हो जाएगा। तो स्टारफिश का stomach इसके मुँह से निकल के बाहर आता है। अब हम यहाँ बात करते हैं डाइजेशन इन ह्यूमंस की। यहाँ पे देखिए एक बड़ा अच्छा सा फिगर बना रखा है, कुछ लोगों को देखने में गंदा लग सकता है ये, बट ठीक है, हमारे शरीर के जो अंदर है वही है। यहाँ पे अलग-अलग चीजों को जितना यहाँ पे बता रखा है समझने की कोशिश करते हैं, पूरी बायोलॉजी नहीं, digestive system को यहाँ समझने की कोशिश की रही है। तो आपको पता है फ्रेंड्स कि हम ह्यूमंस क्या करते हैं, खाना मुँह के थ्रू लेते हैं, उसके बाद उसको डाइजेस्ट करके यूटिलाइज करते हैं, और जो अनयूज्ड पार्ट करता है उसको हम एक्सक्रीशन के थ्रू, डेफिकेशन के थ्रू पॉटी जाके निकाल देते हैं। अब हमको यह सोचना है कि भाई जब ये खाना हमारे अंदर से पास कर रहा है तो हो क्या रहा है उस खाने के साथ। तो ये जो फूड है ना वो कंटिन्यूअस कैनाल्स के थ्रू निकल रहा है, और ये कैनाल जो है ये फॉर, फॉर एग्जाम्पल जो फूड का पासेज है ये शुरू होता है आपका बक्कल कैविटी से और खत्म होता है आपका एनस में। तो अगर कैनाल के इस पूरी की पूरी फूड कैनाल को आप अलग-अलग हिस्से में थोड़ा, तो सबसे पहले आएगा बक्कल कैविटी, फिर आएगा फूड पाइप जिसको आप oesophagus भी कहते हैं, फिर आता है आपका पेट, पेट के बाद आएगी स्मॉल intestine, स्मॉल intestine के बाद आएगी लार्ज intestine जिसके एंड में होगा रेक्टम, और फाइनली आएगा आपका एनस। ये एक बहुत लंबा पाथ है, यहाँ पूछ रखा है is it not a very long path, obviously एक बहुत लॉन्ग पाथ है फ्रेंड्स। और ये जो पूरा पाथ है ना, इसको जो टोटल सारे पार्ट्स को आप मिला दोगे तो इसको बोला जाएगा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट या digestive system. सिस्टम तो नहीं, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट बोलना चाहिए, और इसको हम alimentary canal भी बोलते हैं। और जैसे जैसे फूड कंपोनेंट्स इस पूरी की पूरी alimentary canal में ट्रेवल करेंगे वो धीरे धीरे डाइजेस्ट होते जाएँगे, अलग अलग कंपार्टमेंट्स में अलग अलग हिस्सों से जब वो गुजरेंगे वो अलग अलग हिस्से अपना काम करेंगे और फूड धीरे धीरे डाइजेस्ट होता जाएगा। तो देखते हैं शुरू हुआ आपका फूड बक्कल कैविटी से, नीचे सलाइवरी ग्लैंड, अब सलाइवरी ग्लैंड का क्या काम है वो देखते हैं। food pipe से गया oesophagus में, ठीक है, ये food pipe आपके खाने को stomach में पहुंचाएगा, stomach के बाद ये जाएगा स्मॉल intestine में, स्मॉल intestine के बाद जाएगा ये लार्ज intestine में, और लार्ज intestine के बाद ये पहुंचेगा रेक्टम में, और रेक्टम के बाद एनएस के थ्रू ये बाहर निकल जाएगा। ठीक है, तो क्या इसका आपका क्रोनोलॉजी है? पहले बक्कल कैविटी, फिर oesophagus food pipe, फिर stomach, फिर स्मॉल intestine, फिर लार्ज intestine, फिर रेक्टम, फिर एनस। ये जो क्रोनोलॉजी है आपको पता होनी चाहिए। अब बहुत सारे रास्ते में ग्लैंड्स भी होते हैं, जैसे कि सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं, लीवर का भी काम होता है, पैनक्रियाज का भी काम होता है। ये सब जो होते हैं ना सलाइवरी ग्लैंड्स, लीवर, पैनक्रियाज, ये बहुत इंपॉर्टेंट काम करते हैं कि डाइजेस्टिव जूसेस को निकालते हैं, सेक्रीट करते हैं। और ये जो डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं ये क्या करते हैं कि कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस ऑफ फूड को सिंपल सब्सटेंसेस में बदल देते हैं। तो ये जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है और उसके साथ जो ग्लैंड्स एसोसिएटेड हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि पेनक्रियाज हो गया आपका, लीवर हो गया, सलाइवरी ग्लैंड हो गया, ये सब भी आपके digestive system में आते हैं। तो देखिए alimentary canal और डाइजेस्टिव ट्रैक्ट क्या था वो बताया मैंने, और उसमें जब आपने ये ग्लैंड्स जोड़ दिए, लीवर जोड़ दिया, पेनक्रियाज जोड़ दिया, तो पूरा का पूरा digestive system बन गया। यानी कि वो लीवर, ग्लैंड्स, वो सब आपके digestive system में आते हैं। और जिसके थ्रू वो खाना बीत रहा था वो था डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, जिसको आप alimentary canal भी बोलते हो। तो आपके लिए ये समझना जरूरी होगा, समझ में आ गया होगा कि डाइजेस्टिव ट्रैक्ट और digestive system में क्या फर्क है। अब हम देखते हैं कि भाई अलग-अलग जगह पे इस खाने को होगा क्या। तो पहले माउथ की, अपने मुंह के और बक्कल कैविटी की बात करते हैं। हम लोग रोज ही इस मुंह से खाना खाते हैं। तो देखिए फूड हमारी बॉडी माउथ के थ्रू लेगा, और ये जो प्रोसेस है ना फूड लेने का अपना माउथ के थ्रू, इसको बोला जाता है इंजेशन। अभी आगे चलते हैं फ्रेंड्स, थोड़ा सा एक बीच में एक फैक्ट दे रखा है, इसको देखते हैं। Milk teeth and permanent teeth. आपको पता है जब आप बड़े हो रहे होंगे तो बड़े होने के समय पे एक ऐसा टाइम आया होगा जिसमें आपके कुछ दांत गिरे होंगे। तो जो फर्स्ट सेट ऑफ टीथ होते हैं वो आपकी इन्फेंसी में ग्रो करते हैं और 6 से 8 साल की उम्र में वो गिर जाते हैं। इनको मिल्क टीथ कहा जाता है, दूध के दांत कहा जाता है। और फिर दूध के दांत को रिप्लेस करने के लिए आते हैं परमानेंट टीथ, और ये परमानेंट टीथ पूरी जिंदगी चलते हैं अनटिल अनलेस किसी चीज की वजह से, किसी बीमारी की वजह से या ओल्ड एज की वजह से ये हट जाएं, नहीं तो ये पूरी जिंदगी चलते हैं। कुछ लोगों को आप देखोगे ना फ्रेंड्स, दूध के दांत गिरते नहीं है, उनके दूध के दांत बचे रहते हैं। बहुत सारे लोग आपको दिख जाएंगे जिनके दूध के दांत नहीं गिरे हैं, ठीक है। तो कुछ लोग निकलवा देते हैं, कुछ लोग रखे रहते हैं अगर वो पेनफुल नहीं है तो। यहां पे बूझो कुछ सोच रहा है कि बूझो ने देखा कि भाई ये जो स्मॉल intestine है ये हाईली कॉइल्ड है। देखते हैं जरा यहाँ पे स्मॉल intestine, देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपको जो stomach है, stomach नीचे आके आपका ये देखिए इससे जुड़ा हुआ है, ये ब्राउन रंग में जो नजर आ रही है ना स्मॉल intestine, और ये गुच्छों की तरह एक छोटे से इलाके में फैली हुई है, ठीक है। और ये जो स्मॉल intestine है वो बहुत बड़ी होती है। तो यहाँ पे बूजो कह रहा है कि भैया उसने हाईली कॉइल्ड स्मॉल intestine को देखा, वो जानना चाहता है कि स्मॉल intestine की लेंथ क्या है। और एक वाइल्ड गैस आप मार सकते हैं इसके बारे में, वैसे तो इसकी लेंथ पेज नंबर 16 पे दे रखी है, और आपसे बस ये चीज इमेजिन करने को कहा गया कि भाई इतनी लंबी लेंथ हमारी बॉडी में कैसे अकोमोडेट हो रही है। तो वो तो भाई नेचर ने बनाया है, वो अकोमोडेट तो हो ही रही। लेंथ हम लोग पेज नंबर 16 पे देखेंगे, एक एक करके चीजों को देखते हैं, बीच में उसको स्किप करना ठीक नहीं है। अब देखिए, हम लोग जब इंजेक्शन करेंगे खाने को, खाने को इंजेक्शन करने के बाद उसको दांतों से चबाएँगे और दांत उसको मैकेनिकली छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ देंगे। कभी-कभी आपने अपने माँ-बाप को सुना होगा कि बेटा खाने को चबला के खाया करो, ठीक से चबा के खाया करो, सीधे उसको लीला मत करो, ऐसा आपके माँ-बाप बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? ताकि वो खाना छोटे-छोटे, जितना छोटे पीसेस में वो खाना होगा उतना ज्यादा उस खाने को पचाना आसान होगा। अब देखिए, ये जो टूथ है जो आप खाना पचाते हैं, it is rooted in a separate socket in the gums. आपके मसूड़ों में छोटे-छोटे छेद हैं, उन छेद में ये टूथ फिक्स होते हैं। यहाँ पे फिगर 2.3 में आपको ये टूथ नजर आ रहा है। अब इस पे थोड़ी देर में आते हैं, अरेंजमेंट ऑफ टूथ देखेंगे। हमारे जो टीथ है वो अपीयरेंस में दिखने में अलग-अलग होते हैं, उनके फंक्शंस भी अलग-अलग होते हैं और उसके हिसाब से उनको नाम भी अलग-अलग दिए हैं। अब हम लोग एक्टिविटी 2.2 में ये समझने की कोशिश करेंगे कि हमारे टूथ का काम क्या-क्या है और किस-किस तरीके के टूथ्स हैं हमारे पास, उनके काम क्या-क्या है ये भी मैं आपको बताऊँगा। आप अपने हाथ को धोइए, मिरर में लेके जाइए किसी एक लाइटेड रूम में, चाहे शाम में या दिन में, आप मिरर के सामने खड़े होइए और अपने टीथ को काउंट करने की कोशिश कीजिए अपने इंडेक्स फिंगर से। इंडेक्स फिंगर मतलब जो आपके अंगूठे के बगल वाली जो फिंगर होती है ना, पाँच फिंगर से एक अंगूठा है, अंगूठा के बगल वाली जो फिंगर उसको इंडेक्स फिंगर बोलते हैं। तो उस इंडेक्स फिंगर के थ्रू आप अपने दांतों को छुइए, आपको कितने तरीके के दांत देखने को मिलेंगे ये देखना है। फिर एक सवाल आपके पास यहां आता है कि आप एक एप्पल लीजिए या फिर एक ब्रेड लीजिए और उसको खाइए, तो जिन टीथों से आपने उस एप्पल को बाइट किया, ये कट किया, वो कौन से टीथ हैं। अब यहाँ पे हम लोग कुछ चीजों को आइडेंटिफाई करते हैं। देखिए ये एक जॉ का अरेंजमेंट दिखा रखा है, दो जॉ होते हैं, एक आपका अपर जॉ होता है, एक आपका लोअर जॉ होता है। अपर जॉ और लोअर जॉ में बराबर दांत होते हैं, ठीक है। आपके लिए समझना मुश्किल नहीं है, आप अपना मुँह देख ही सकते हैं। अब इस जॉ में जो सबसे पीछे के तीन दांत होंगे दोनों साइड, मान लीजिए कि ये लोअर जॉ है, मान लेते हैं हम लोग कि this is a lower jaw, तो आपको सबसे पीछे वाला जो दांत होगा अंदर की तरफ, ये वाले दांत तो आपके लोगों को एक्सपोज होते हैं, आगे के जो तीन चार दांत होते हैं जब आप मुँह खोलते हो तो लोगों को दिखते हैं, पर अंदर की तरफ जो दांत है वो लोगों को नहीं दिखेंगे। तो अंदर के पीछे से तीन दांत, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, तो वन टू थ्री, एक साइड पे तीन, एक साइड पे तीन, ये हो गया आपके मोलर दांत। तो टोटल छह मोलर हो गए।
फिर इन तीन के बाद चार पांच, ये जो दो दांत हैं जिसके ऊपर मैंने अभी मारा, ये वाले दो, ये जो दो दांत है ये हो गया प्रीमोलर। अब दो एक साइड पे और दो एक साइड पे, तो ये प्रीमोलर कितने हो गए? चार। तो मोलर के सामने छह लिख दिया, इसके सामने चार लिख दिया। फिर कैनाइन कितने हो गए? तो कैनाइन इधर एक और इधर एक, तो कैनाइन हो गए नीचे की तरफ दो। फिर इंसीजर कितने हो गए? तो एक दो तीन चार, चार इंसीजर हो गए नीचे की तरफ। तो टोटल गिन लीजिए कितना हुआ, छह चार दस, दो बारह, चार सोलह। तो सोलह दांत नीचे और सोलह दांत ऊपर, यानी कि लोअर जॉ में सोलह दांत, अपर जॉ में सोलह दांत, टोटल हमारे मुंह में दांत कितने हो गए? बत्तीस। गिनिए क्या बत्तीस हैं। पहला काम तो अब ये करिए। अब हमको यह पता करना है कि कौन सा दांत पियर्सिंग के काम आएगा, कौन सा दांत चीजों को फाड़ने के काम आएगा, कौन सा दांत च्यूइंग के काम आएगा, कौन सा दांत ग्राइंडिंग के काम आएगा। तो यहां पे भाई नंबर ऑफ टीथ दे रखे हैं, ठीक है, लोअर जॉ, अपर जॉ, ठीक है, आप टोटल, मतलब आपको यह जानना है कि ये तो मैंने आपको बता दिया कि देखिए फ्रेंड्स लोअर जॉ और लोअर जॉ में कितने दांत हैं और कौन-कौन से दांत हैं, मोलर, प्रीमोलर, सब कुछ मैंने समझा दिया। अब हम सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंड्स की, देखिए कटिंग में और बाइटिंग में किसका इस्तेमाल होता है, काटने में और कटिंग में। तो देखिए कटिंग और बाइटिंग में होता है आगे वाले दांतों का इस्तेमाल, जिसको आप क्या बोलते हो फ्रेंड्स, उसको आप बोलते हो इंसीजर्स। क्या बोलेंगे? इसकी शार्प बाइटिंग सरफेस होती है, कट करने में ये बहुत काम आते हैं। तो देखते हैं फ्रेंड्स यहां पे कौन से हैं आपके ये इंसीजर्स। पहले तो मैं यहां लिख देता हूं इंसीजर्स, ये दिख रहा है फ्रेंड्स आपको आगे की तरफ इंसीजर्स, ये वाला हो गया, ये वाला हो गया, ये वाला हो गया और ये वाला हो गया। चार जो आगे इंसीजर्स तो चार नीचे चार ऊपर, तो टोटल आपके इंसीजर्स हो गए आठ। ये कटिंग में और बाइटिंग में काम आते हैं। आपसे पूछा जाएगा कि शेयरिंग में कौन से काम आते हैं, तो शेयरिंग में भी यही काम आते हैं। आगे अब आपको मैं एक बताऊंगा कि देखिए फ्रेंड्स ये कैनाइन किस चीज में काम आते हैं। आप कैनाइन कहां पे हैं, तो ये कैनाइन में छोटा सा लंबा सा दांत आपको नजर आएगा फ्रेंड्स, दिस इज कैनाइन। ये जो कैनाइन है ना एरो, ये देख लीजिए, दिस वन इज कैनाइन। आप इसको छू के देखने की कोशिश कीजिए और गूगल पे इमेज सर्च करिए तो आपको कैनाइन दांत दिखेगा कि किस तरीके का होता है कैनाइन। तो ये जो कैनाइन दांत है ये शार्प होता है, पॉइंटेड होता है फ्रेंड्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस कैनाइन के थ्रू, यहां पे लिख रहा हूं मैं, लिख के भी कुछ चीजें मैं आपको बता रहा हूं ताकि आप चीजों को समझ पाओ। फर्स्ट ऑफ ऑल कैनाइन आपका किस चीज में मदद करेगा, तो कैनाइन की शार्प पॉइंटेड बाइटिंग सरफेस है, तो आप ग्रिप कर सकते हो फूड को, यानी फूड को पकड़ने में, दूसरा उसको टीयर करने में।
तो टीयरिंग में भी कैनाइन का रोल है, तो आप कह सकते हो कि टीयरिंग में आपका कैनाइन का रोल है। और ग्रिप करने में जब भी आप देखोगे सेव, आप फ्रेंड्स जब आप खाने जाओगे ना तो आप देखोगे कि कैनाइन पहले सेव से साइड को पकड़ता है, तो दो कैनाइन नीचे हो गए, दो कैनाइन ऊपर हो गए, तो ये चार कैनाइन मिलके क्या करेंगे कि सेब को चारों तरफ से पकड़ लेंगे और फिर इंसीजर से आप उस सेब को काट दोगे उतने हिस्से को जितना आपको खाना है। तो अब आपको कैनाइन का काम समझ में आया, ठीक है। तो एक तो ग्रिप बनाने में कैनाइन काम आता है, दूसरा फूड को टीयर करने में कैनाइन काम आता है, समझ गए। पियर्स करने में भी कह सकते हो कि उसको उखाड़ने में, उसके अंदर घुसेड़ने में चीजें, उसमें भी आपका कैनाइन का काम होता है। अब भाई मेन चीज आती है कि भाई क्रशिंग और ग्राइंडिंग कहां पे होगी। अच्छा देखिए, अब भाई फ्रेंड्स ये जो प्री मोलर्स है ना, आप कह सकते हैं कि टीयरिंग में और पियर्सिंग में, खासकर टीयरिंग में, टीयरिंग में कुछ हद तक रोल प्री मोलर्स का भी होता है। तो टीयरिंग में कुछ हद तक, tearing the tooth, tearing the food, तो फूड को टीयर करने में कुछ हद तक रोल प्री मोलर्स का भी होता है। और प्री मोलर्स वैसे बेसिकली किस चीज में काम आते हैं? टीयर करने में और फूड को क्रश करने में, ठीक है, टीयर करने में, फूड को क्रश करने में। और मोलर्स कहां काम आते हैं? फूड को च्यू करने में, चबाने में, क्रश करने में, ग्राइंड करने में। तो ग्राइंड करने में, च्यू करने में, क्रश करने में मोलर्स का भी रोल है, मोलर्स का प्राइम रोल है और प्री मोलर का भी रोल है। तो आप कह सकते हो कि प्री मोलर का रोल च्यूइंग और ग्राइंडिंग में भी थोड़ा-थोड़ा आ जाता है और टीयरिंग ऑफ द फूड में भी थोड़ा-थोड़ा आ जाता है। जितना ज्यादा डिटेल्स हो सकता था उतना ज्यादा मैंने समझा दिया फ्रेंड्स, ठीक है। अब आ जाते हैं, आपने अपनी ऑब्जर्वेशंस रिकॉर्ड कर ली। अब हम बात करते हैं, हमारे माउथ में सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं जो सलाइवा को सेक्रीट करते हैं। क्या आपने सोचा है कि भाई हम सलाइवा का फूड पे क्या एक्शन है? आप ऊपर देखिए फ्रेंड्स, यहां पे जाके ये सलाइवरी ग्लैंड्स आपके मुंह में ही लगे हुए हैं और ये सलाइवा को छोड़ रहे हैं। अब ये सलाइवा को क्यों छोड़ रहे हैं, कभी सोचा है? कभी आपने देखा कि आपके मुंह में पानी आने लगता है फ्रेंड्स? अगर आपको कुछ बहुत अच्छा खाना देखने लगे, ऑटोमेटिकली आप कुछ खाओगे ना तो मुंह में आपको पानी सा फील होगा। वो पानी क्या होता है? क्या वो सलाइवा होता है? ऑब्वियसली सलाइवा होता है। क्यों आता है ये? इसको इस एक्टिविटी समझने की कोशिश करते हैं। दो टेस्ट ट्यूब लीजिए, एक को नाम दीजिए ए, दूसरे को नाम दीजिए बी। पहली टेस्ट ट्यूब में आप 1 teaspoon full of boiled rice डालिए और दूसरी टेस्ट ट्यूब में आप 1 teaspoon full of boiled rice डालिए, उसको 3 से 5 मिनट च्यू करने के बाद इसको पूरा पढ़ लीजिए। 3 से 4 एम एल ऑफ वाटर डालिए, 2 से 3 ड्रॉप्स ऑफ आयोडीन सॉल्यूशन डालिए, क्या चेंज हो रहा है कलर में?
यहाँ पे बताने की कोशिश क्या हो रही है फ्रेंड्स, देखिए एक टेस्ट ट्यूब ली, उसमें आपने कुछ बॉइल्ड राइस डाल दिया बिना चबाया हुआ, दूसरी में आपने चबाया हुआ बॉइल्ड राइस डाल दिया। अब आपने आयोडीन सॉल्यूशन मिलाया। आयोडीन सॉल्यूशन का टेस्ट हम लोग स्टार्च के लिए किया करते थे, स्टार्च के लिए, कार्बोहाइड्रेट के लिए। जिस चीज को आपने चबाया नहीं है उस बॉइल्ड राइस में जब आप ये आयोडीन सॉल्यूशन डालेंगे तो उसका कलर चेंज हो जाएगा, यानी साफ-साफ दिखेगा कि उसमें स्टार्च है। लेकिन जिस, जिस बॉइल्ड राइस को आपने 3 से 4 मिनट तक चबाने के बाद टेस्ट ट्यूब में डाला है और उसके बाद जब आयोडीन मिलाएँगे आप देखोगे कि कलर चेंज नहीं होता है। यानी ये दिखा रहा है कि जिस चीज को आपने चबा लिया, जिस राइस को, उसमें स्टार्च नहीं है। आप सोचिए उसमें स्टार्च क्यों नहीं है फ्रेंड्स, उसमें कलर चेंज क्यों नहीं हुआ? ऑब्वियसली बात, उसमें कलर चेंज इसलिए नहीं हुआ फ्रेंड्स क्योंकि जो सलाइवा था आपके मुँह में चबाने के टाइम, जब आप उस बॉइल्ड राइस को चबा रहे थे, उस सलाइवा ने उस स्टार्च को शुगर्स में तोड़ दिया, यानी कि वो स्टार्च ब्रेक डाउन हो गया। अब याद करिए, मैंने आपको बताया था कि जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं दे आर कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस, उनको डायरेक्ट कंज्यूम नहीं करना, उनको पहले सिंपलर भागों में तोड़ा जाता है। और वो सिंपलर भागों में कैसे तोड़ा गया, जैसे ही वो आपके मुँह पे आया उस पे सलाइवा ने एक्ट किया और उसको तोड़ा, आपने उसको च्यू किया, सलाइवा ने एक्ट किया और वो जो स्टार्च था वो शुगर्स में टूट गया। इसीलिए जब आप आयोडीन टेस्ट करेंगे तो उसका कलर चेंज नहीं होगा। समझ में आ गई एक्टिविटी आपको? नहीं समझ में आई तो रिपीट करके सुनिए, बहुत ही क्लियर और सिंपल वे में समझा रहा हूँ। फिर आगे देखते हैं हमारी टंग क्या है। टंग एक फ्लैशी मस्कुलर ऑर्गन है that is attached to the back to the floor of the buccal cavity. इस लाइन को आप याद कर लीजिए अगर हो सके। और फ्रंट से आप देखोगे तो जो टंग है वो आपकी हर डायरेक्शन में मूव कर सकती है। अब आप बोलोगे कि टंग का काम क्या क्या है, तो भैया टंग को हम बात करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, टंग नहीं होगी तो आप बात नहीं कर पाओगे। दूसरा, टंग क्या करती है कि it mixes saliva with the food during chewing. तो जब आप च्यू कर रहे हो फूड को तो उस समय पे जो टंग है वो सलाइवा को फूड के साथ मिक्स करेगी और फूड को स्वॉलो करने में मदद करेगी। और जो फूड का हमको टेस्ट आता है वो हमें हमारी जबान की वजह से आता है। इस सामान पे बहुत सारे टेस्ट बड्स होते हैं जो जबान के अलग-अलग हिस्से पे होते हैं, और वो आप एक एक्टिविटी करके पता कर सकते हैं कि वो टेस्ट बड कहाँ होते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए इस एक्टिविटी के थ्रू फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपनी जबान नजर आ रही है और इसके कुछ रीजंस को यहाँ पे इस रीजन को, इस रीजन को, इस रीजन को, इस रीजन को बनाएगा। Regions for the tongue for different taste. अब ये एक एक्टिविटी है जो फ्रेंड्स आप अपने दोस्तों के साथ करके ही समझ सकते हैं, इसको यहाँ पे समझा नहीं सकता कोई आपको। आपको करना क्या है कि भैया आप एक शुगर सॉल्यूशन तैयार करो, एक कॉमन सॉल्ट का सॉल्यूशन तैयार करो, एक नींबू पानी का सॉल्यूशन तैयार करो और एक नीम लीफ का या बिटर गॉर्ड, बिटर गॉर्ड मतलब करेले का या फिर नीम लीफ का चीज तैयार करो।
नीम लीफ और बिटर गॉर्ड ऑब्वियसली बात है कड़ुआ होगा। तो एक में लेमन का टेस्ट आपको पता होगा, एक में कड़ुआ टेस्ट, एक में सॉल्ट का टेस्ट, एक में शुगर का टेस्ट। अब आप अपने किसी एक क्लासमेट के आंख पे पट्टी बांध दीजिए और उससे बोलिए कि भैया अपनी टंग बाहर निकालो स्ट्रेट एंड फ्लैट पोजीशन में, और फिर आप अलग-अलग बहुत सारे क्लीन टूथपिक्स लीजिए और एक-एक करके ये जो आपने अलग-अलग सॉल्यूशंस बनाए हैं, एक-एक करके एक टूथपिक से एक सॉल्यूशन को निकाल के उसके जबान के अलग-अलग हिस्से पर रख के उससे ये पूछिए कि उसके जबान का कौन सा हिस्सा स्वीट टेस्ट को पकड़ पा रहा है, कौन सा सॉल्टी टेस्ट को पकड़ पा रहा है, कौन सा सोर टेस्ट को पकड़ पा रहा है, कौन सा बिटर टेस्ट को पकड़ पा रहा है। जब आप ये करोगे तब आप पता कर पाओगे कि भाई ये जो अलग-अलग रीजन्स हैं, ये रीजन्स क्या डिनोट करते हैं, कौन सा रीजन कौन से टेस्ट को डिनोट करता है। और ये जब तक आप करेंगे नहीं आपको कोई नहीं समझा सकता, इसलिए इसे मैं भी नहीं समझा सकता। This is an activity which you need to do. Concept मैं समझा सकता हूं, बट एक्टिविटी कई ऐसी होती हैं जो आपको खुद ही करनी पड़ेंगी। अब हम बात करते हैं स्वीट्स और टूथ डीके की। ये एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन जिसमें ग्रेजुअल डीके और टूथ के बारे में बताया गया, कैसे बड़े होने के साथ साथ आपके दांत अगर सड़ते हैं तो क्यों सड़ते हैं। आपको पता है कि आपके माउथ में बैक्टीरियाज होते हैं। अब देखिए बहुत सारे बैक्टीरियाज काम के भी होते हैं, सारे हार्मफुल नहीं होते, लेकिन अगर आप खाने के बाद अपने टीथ को रेगुलरली साफ नहीं करेंगे तो उस केस में हार्मफुल बैक्टीरियाज भी वहां रहने लगेंगे और ग्रो करने लगेंगे। और अगर ये बैक्टीरियाज एक लिमिट से ज्यादा बढ़ गए तो अब खाने के बाद आपके दांतों के बीच में कुछ खाना फंसा रहता है, उस खाने में शुगर्स होते हैं, उस शुगर्स को ब्रेक डाउन करके एसिड्स रिलीज करेंगे ये बैक्टीरिया। और एसिड्स क्या होते हैं इसके बारे में मैंने चैप्टर 5 में, ठीक है, आप देखेंगे। ये एसिड्स धीरे धीरे करके आपके टीथ को खराब करेंगे, जिसको बोला जाता है टूथ डीके। और टूथ डीके को अगर आपने सही टाइम पे नहीं सॉल्व किया तो उसकी वजह से बहुत दांतों में दर्द भी हो सकता है, आपको दांत निकालने की भी जरूरत पड़ सकती है, दांत में कीड़ा लग जाता है तो उसके लिए आरसीटी करी जाती है, आरसीटी के बाद उसका ध्यान रखा जाता है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो गई तो आपको दांत निकलवाना भी पड़ सकता है। तो चॉकलेट, स्वीट, सॉफ्ट ड्रिंक्स और अदर शुगर प्रोडक्ट्स ये टूथ डीके के एक मेजर कारण है। इसलिए बहुत जरूरी है फ्रेंड्स कि खाने के बाद रेगुलरली अपने दांतों को साफ करिए, जरूरी ये है, बट हाँ 2 बार से ज्यादा अपने दांतों को दिन में ब्रश मत करिए। कोई एक टूथ, कोई एक कोलगेट का या किसी एक और अच्छी कंपनी का आप एक माउथ वॉश भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे दिन में 2 या 3 बार आप रिंस कर सकते हैं अपने दांतों को, पर बहुत ज्यादा मत करिएगा, क्योंकि बहुत ज्यादा आर्टिफिशियल चीजों से अगर आप दांत साफ करोगे ना तो आपके दांत जल्दी खराब होंगे। और डेंटल क्लीनिंग नाम की एक चीज होती है, बहुत ज्यादा डेंटल क्लीनिंग भी मत कराइए फ्रेंड्स, ठीक है। वैसे तो बच्चे नहीं कराते हैं डेंटल क्लीनिंग, लेकिन मान लीजिए कभी आपको लग रहा है कि आपके दांतों में प्रॉब्लम है तो आपने कभी 2 या 3 साल में एक बार साफ करा लिया। ये मत करिए कि हर 6 महीने में डेंटल क्लीनिंग कराई। मैं बताता हूँ, डेंटल क्लीनिंग बार बार करानी अच्छी नहीं होती। ये मेरा एक पर्सनल सजेशन है, बाकी तो आप डॉक्टर से पूछ सकते हैं। अब देखिए, इसलिए one should clean the teeth with a brush और दातून and dental floss. Dental floss एक स्ट्रॉन्ग थ्रेड होता है जिसको दो दांतों के बीच से निकाला जाता है ताकि ट्रैप्ड फूड पार्टिकल्स को निकाला जा सके। कम से कम 2 बार दांत मांजिए और माउथ को रिंस करिए हर मील के बाद।
कभी भी माउथ में डर्टी फिंगर्स मत डालिए या कोई बिना बिना धुली चीज को अपने मुंह में ना डालिए। फिर फ्रेंड्स कभी-कभी आपने देखा होगा कि जब आप खाना खा रहे होते हैं ना, तो कभी-कभी अगर आप जल्दी में खाना खाने लगो, जल्दी में सॉलो करने लगो, तो एकदम से आपको खांसी आने लगती है या कुछ चोकिंग का सेंसेशन आता है आपके, आपको ऐसा लगता है कि आपके गले में खाना फंस गया। वो क्या होता है? वो तब होता है कि जब खाना आपकी विंड पाइप में चला जाए। अब दो अलग-अलग पाइप्स होती हैं फ्रेंड्स, एक तो होती है फूड पाइप जिसको आप oesophagus भी कहते हैं, एक होती है विंड पाइप। तो अगर फूड पाइप नीचे आ रही है तो पास से विंड पाइप भी नीचे आती है, तो फूड पाइप के पास ही होती है विंड पाइप। प्रॉब्लम यह है फ्रेंड्स कि हमारे गले के अंदर हवा का रास्ता और फूड का रास्ता एक ही है, पैसेज एक है। तो अब यहां पे आप चीज एक दिमाग में आएगी, जब हम खाना खा रहे हैं तो हमारा खाना फूड पाइप में ही क्यों जाता है, विंड पाइप में क्यों नहीं जाता है? उसका रीजन ये होता है कि जब आप स्वॉलो करने जाते हो खाने को, तो स्वॉलो करने के टाइम पे एक फ्लैप लाइक वॉल्व होता है, वो कुछ इस तरीके से ऑपरेट करता है कि जब आप फूड को स्वॉलो करने जा रहे हो तो विंड पाइप का पैसेज ऑटोमेटिकली उस वॉल्व से क्लोज हो जाएगा और खाना आपका फूड पाइप में चला जाएगा। जो आपको खाना खाते वक्त खांसी आती है, पानी दिया जाता है, एकदम से आप लगता है कि गले में कुछ फंस गया, वो तब होता है जब फूड पार्टिकल गलती से विंड पाइप में एंटर कर जाए, तब आपको खांसी आने लगेगी। तो अब आपको समझ आए, खांसते वक्त, जल्दी जल्दी में खाते वक्त कुछ लोग होते हैं ना, एकदम से कुछ बहुत खाने को मिला तो एकदम से ठूसे जा रहे हैं, चबाया भी नहीं, लीले जा रहे हैं, उस केस में ऐसा हो जाता है कभी कभी। अब हम बात करेंगे फूड पाइप oesophagus की। इसको मैं आपको फिगर में तो दिखाई चुका हूं और यहाँ पे बहुत प्यारा सा फिगर बना हुआ है। यहाँ पे मूवमेंट दिखाया गया है, movement of the food in the oesophagus of the alimentary canal. Oesophagus को आप फूड पाइप भी बोलते हैं। अब देखिए, ये जो सॉलोड फूड होता है जिसको आप खा लेते हो, सॉलो कर जाते हो, ये फूड पाइप oesophagus के थ्रू पास होता है। और ये जो फूड पाइप होता है वो नेक और चेस्ट के अलोंग पास होती है। यहां पे पहले ये सोच रही कि भाई हम लोग खाना खा रहे हैं तो फूड नीचे जा रहा है, वॉमिटिंग के टाइम पे यही फूड आपका वापस आके आपके मुंह से निकल जाता है, आप उलट देते हो ना वॉमिटिंग के टाइम पे, वो क्यों होता है? ये पहेली के दिमाग में है। तो देखा कि oesophagus आपका चेस्ट के पास से निकलता हुआ, गले से निकलता हुआ नीचे जाएगा। अब देखिए, ये फूड पाइप की वॉल का मूवमेंट कुछ इस तरीके से होगा कि वो फूड पाइप की वॉल खाने को नीचे की तरफ पुश करेगी और उस पुश की तरफ से, उस फोर्स की वजह से वो जो खाना है वो alimentary canal में नीचे की तरफ जाएगा। लेकिन कभी-कभी जब आपका पेट खराब होता है, ठीक है, या फिर आपका digestive system ठीक से काम नहीं कर पाता है, तो stomach जब खाने को रिजेक्ट कर देता है तो वो खाना वॉमिट कर देते हो, बाहर निकल जाता है। कभी-कभी आप इतना ज्यादा खा लेते हो कि stomach में जगह नहीं है, तो खाना आपका oesophagus में ही रह गया, उस केस में भी कभी-कभी वॉमिटिंग हो जाती है, ठीक है। तो वॉमिटिंग कभी ना कभी आई होती है इंसान को उसके जीवन काल में, तो वॉमिटिंग के बारे में और अपने टीचर्स और पेरेंट्स से बात करिए। और कभी-कभी अगर आपको वॉमिटिंग आई हो तो उसको यहां से याद करने की कोशिश कीजिए, आप कुछ-कुछ चीजों को कनेक्ट कर पाएंगे।
फिर हम पेट की बात करते हैं। देखिए, पेट एक थिन थिक वॉल्ड बैग है जिसका फ्लैटेंड जे होता है, एक जे के शेप का होता है, और ये वाइडेस्ट पार्ट है alimentary canal का। इसको फूड मिलता है food pipe oesophagus से। एक एंड पे ये food pipe oesophagus से जुड़ा है और दूसरे एंड पे स्मॉल intestine से जुड़ा होता है। इसका जे शेप आपको यहां देखने को मिल रहा है, ये देखिए, ये इसका जे शेप है, ठीक है। ये वाला जो इसका एंड है आप यहां देख सकते हैं, this is connected to food pipe and this end will be connected, this end will be connected to small intestine, this end is connected to food pipe. Okay, ये चीज क्लियर हो गई आपको। अब देखिए, जो इनर लाइनिंग होती है stomach की, वो बहुत सारे एसिड्स रिलीज करती है, जैसे कि वो डाइजेस्टिव जूसेस रिलीज करती है, म्यूकस रिलीज करती है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिलीज करती है। ये म्यूकस कुछ एडवर्स चीजें से इनर लाइनिंग ऑफ stomach को भी बचाता है। ये जो एसिड रिलीज होता है पेट से, वो बहुत सारे बैक्टीरिया को मार देता है जो कि आपके माउथ से खाने के थ्रू आपके stomach में आ जाते हैं, ठीक है। ये जो पेट है, ये पेट से कुछ ऐसे एसिड्स निकलते हैं जो stomach को एसिडिक कर देते हैं। एसिडिक क्यों करते हैं? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, आपको डाइजेस्टिव जूसेस चाहिए, जो खाना आया है उसको पचाना है, और ये डाइजेस्टिव जूसेस जो प्रोटीन्स आए खाने के थ्रू, उनको सिंपलर सब्सटेंसेस में तोड़ देगा और फिर इन सिंपलर सब्सटेंसेस को एब्जॉर्ब करने में काफी आसानी होगी। अब इसको एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस है, ये हम लोग थोड़े आगे जब चलेंगे अपने साइंस की किताबों में तब समझेंगे। अब हम बात करते हैं अगले स्मॉल intestine की। स्मॉल intestine में जैसे बताया गया था कि भाई हाईली कॉइल्ड, कितनी इसकी लेंथ है, वहां पे क्वेश्चन पूछा गया तो क्वेश्चन ये है, 7.5 मीटर लंबी होती है स्मॉल intestine. <clears throat> और जब स्मॉल intestine के थ्रू खाना चलता है, रेगुलरली सीक्रीशंस मिलते हैं लीवर से और पैंक्रियास से। प्लस स्मॉल intestine की जो वॉल होती है वो भी बहुत सारे जूसेस को एमिट करती है, और ये डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं जो ऑब्वियसली बात है खाना को पकाने में, सॉरी पचाने में मदद करेंगे। ये जो लीवर है ये एक रेडिश ब्राउन रंग का ग्लैंड है जो upper part of the abdomen में स्थित है on the right side, and it is the largest gland in the body. अब भाई इतनी बात हो गई है तो एक बार लीवर को देख ही लेते हैं। लीवर नजर आ रहा है, ये रहा लीवर। इस लीवर के साथ अटैच्ड है गॉल ब्लैडर। तो आप देखोगे तो right hand side of the abdomen में, upper part of the abdomen में है। पेनक्रियास कहां दिख रहे हैं? तो पेनक्रियास पेट के नीचे, stomach के नीचे कुछ इस जगह पे आपको पेनक्रियास दिख रहे हैं। तो ये पेनक्रियास, ये लीवर, ये भाई डाइजेस्टिव जूसेस को सेक्रीट करते हैं, और स्मॉल intestine की जो लाइनिंग है वो भी डाइजेस्टिव जूसेस को सेक्रीट करती है। अब आगे बात करते हैं।
<coughs> लीवर की बात है तो लीवर क्या सेक्रेट करता है? ये लार्जेस्ट, सबसे बड़ी बात तो liver is the largest gland in the body. ये बाइल जूस को सेक्रेट करता है और ये बाइल जूस एक सैक में स्टोर होता है जिसका नाम है गाल ब्लैडर। गाल ब्लैडर अभी मैंने आपको ऊपर दिखाया। और भाई ये बाइल का बहुत मेजर रोल है फैट्स के digestion में। फिर जो पैंक्रियाज है, ये एक लार्ज क्रीम कलर का ग्लैंड होता है जो बिल्कुल stomach के नीचे है। ऊपर फिगर मैंने आपको दिखाया, आप फिर से फिगर में जाके देख सकते हैं। किताब डाउनलोड कर लीजिए NCERT की वेबसाइट से, बिल्कुल देखिए, जरूरी है इस चीज को भी समझना। इनकी लोकेशंस को समझ लीजिए, हल्का फुल्का आइडिया ले लीजिए, जैसे जैसे क्लासेस पढ़ेंगे आपको सबको समझ में आता जाएगा। फिर ये जो पैंक्रियाटिक जूस होता है ना, ये एक्ट करता है कार्बोहाइड्रेट्स पे, फैट्स पे और प्रोटीन्स पे, और मदद करता है कि तोड़ तोड़ के उनको छोटे फॉर्म में लाया जा सके। और फिर ये जो पार्टली डाइजेस्टेड फूड है ना, वो जब lower part of the intestine में पहुँचता है, ठीक है, where the intestinal juice completes the digestion of all components of the food, the carbohydrates get broken into simple sugar such as glucose, fats into fatty acids and glycerol, and proteins into amino acids. यानी कि स्मॉल intestine के लोअर पार्ट तक आते आते जो डाइजेस्ट, ऊपर जो फूड जो पार्टली डाइजेस्ट हुआ, तो सोचिए alimentary canal oesophagus से जब stomach में पहुँचा तो stomach में digestion तो उसका मुँह से शुरू हो गया, क्योंकि मुँह से सलाइवरी ग्लैंड ने सलाइवा इजेक्ट करना शुरू कर दिया और फूड पे काम करना शुरू कर दिया, मुँह ने chewing शुरू कर दी। stomach में आया, stomach ने अपने एसिड छोड़े, स्मॉल intestine में आया, स्मॉल intestine ने अपने एसिड छोड़े, और उस रास्ते में पेनक्रियाज ने अपना काम किया, बाइल जूस निकला लीवर से, गाल ब्लैडर से, सबने अपना काम किया। जब तक ये खाना lower part of the small intestine में पहुंचेगा, बहुत हद तक ये पच चुका होगा, कार्बोहाइड्रेट्स टूट चुके होंगे सिंपल शुगर में जैसे कि ग्लूकोज में, फैट्स टूट चुके होंगे फैटी एसिड्स ग्लाइसरॉल में, प्रोटीन्स टूट चुके होंगे अमीनो एसिड्स में। ये याद कर लीजिए कि कौन सी चीज किस चीज में टूट रही है, आपको एग्जाम में कोट करने में काम आएगा या फिर कोई एमसीक्यू आएगा तो उसमें काम आएगा। समझ गए? प्रोटीन्स किससे बने होते हैं? अमीनो एसिड से। फैट्स किससे बने? फैटी एसिड्स ग्लाइसरॉल से। शुगर्स किससे बने? ग्लूकोज से। शुगर के और कितने तरीके के फॉर्म होते हैं बताइए कमेंट सेक्शन में। आगे चलते हैं, absorption in the small intestine. अब हम बात करते हैं कि भाई intestine ने फूड तोड़ा सिंपलर पार्ट्स में, यहाँ तक तो देखा, एब्जॉर्प्शन कैसे हुआ। देखिए जो डाइजेस्टेड फूड होता है can now pass into the blood vessels in the wall of the intestine. तो आप समझ सकते हैं कि इस intestine की इनर वॉल पे कुछ ब्लड वेसल्स भी हैं जिनके थ्रू ये खाना बॉडी के दूसरे भागों में जा सकता है। इस प्रोसेस को कहते हैं एब्जॉर्प्शन। तो ये जो इनर वॉल्स होती है ना स्मॉल intestine की, इनमें बहुत सारे thousands of finger like outgrowths होती हैं। इन फिंगर लाइक आउटग्रोथ्स को विली बोलते हो, सिंगुलर विलस भी कहते हो। और इस रोल, इस विली का रोल क्या है? इस विली का रोल ये है कि भाई एब्जॉर्प्शन ज्यादा से ज्यादा हो सके डाइजेस्टेड फूड का, इसके लिए सरफेस एरिया को बढ़ाओ। तो जब सरफेस एरिया को बढ़ाओगे तो ये जो हेयर्स हैं, ये जो ब्लड वेसल्स हैं, वो एब्जॉर्ब फूड को खींचेंगी और एब्जॉर्ब फूड के प्रोटीन्स और मिनरल्स और विटामिन को ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करेंगे। तो विलस का काम ही ये है कि जितना ज्यादा डाइजेस्टेड फूड को एब्जॉर्ब कर सको उतना ज्यादा करो।
तो इस विलस में एक नेटवर्क होता है thin and small blood vessels का, इसकी सरफेस के पास। And the surface of the villi absorbs the digested food materials. और ये जो डाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स होते हैं जिसको एब्जॉर्ब कर लिया जाता है विली के द्वारा, they are transported via the blood vessels to different organs of the body where they are used to build complex substances. Complex substances बनाए जाते हैं। किस तरीके के कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस? जैसे proteins required by the body. This is called assimilation. यानी कि आप सोचिए फ्रेंड्स, प्रोटीन पहले अंदर आए और उन प्रोटीन को आपने तोड़ दिया उनके ऊपर एसिड का काम कर करके, और फिर जो टूटा हुआ हमको एलिमेंट मिला उस एलिमेंट को अलग-अलग ले जाके एक ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट हुआ जिस फॉर्म में वो एलिमेंट शरीर को जरूरत है। तो आप समझिए कि intestine के रास्ते में चीज टूट भी रही है, एब्जॉर्ब भी हो रही है, और फिर एक दूसरी जगह ले जाके उसको एसिमिलेट भी किया जा रहा है इस फॉर्म में जिस फॉर्म में हमें उसे इस्तेमाल करना है। तो एक काफी ट्रिकी प्रोसेस है, एक अलग ही साइंस चल रही है हमारे शरीर के अंदर। फिर जब सेल्स में ये चीज पहुंचेगी तो जो ग्लूकोज होगा वो ब्रेक डाउन होगा with the help of oxygen into carbon dioxide and water and energy is released. The food that remains undigested and unabsorbed enters into the large intestine. तो भाई प्रोटीन्स टूट गए, दूसरी जगहों पे गए, एक अलग ही तरीके के प्रोटीन में फॉर्म हुए एसिमिलेशन के प्रोसेस के थ्रू, जिसके थ्रू वो ऑर्गन्स उसको इस्तेमाल कर सकें। उसके लिए विलीज थे all along the surface of the small intestine, और भी ब्लड वेसल्स थी जो खाने को लगातार एब्जॉर्ब कर रही थी। जो ग्लूकोज था जिसको हमने तोड़ के यूज किया था, स्टार्च को तोड़ के फाइनली हम लोग एक ग्लूकोज के फॉर्म में लेके आए, और फिर हमने उस ग्लूकोज को बॉडी में एब्जॉर्ब कराया। कैसे? आपने उस ग्लूकोज को तोड़ा with the help of oxygen into carbon dioxide and water, और एनर्जी रिलीज हुई और उस एनर्जी को शरीर ने इस्तेमाल किया। फूड, इसके बाद भी कुछ ऐसा फूड बना होगा जो भाई डाइजेस्ट नहीं हो पाया होगा, वो अनडाइजेस्टेड होगा, अनएब्जॉर्ब्ड होगा, वो फूड अब घुसेगा लार्ज intestine में। तो मेन एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस हुआ आपका stomach में, सॉरी तोड़ने का और एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस हुआ आपका stomach में और स्मॉल intestine में। लार्ज intestine वाइडर होती है और छोटी होती है स्मॉल intestine से। It is about 1.5 metre in length. Large intestine की लेंथ होती है 1.5 मीटर। इसका काम होता है कि पानी को एब्जॉर्ब करे और अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल के कुछ सॉल्ट्स को एब्जॉर्ब करे। तो कुछ सॉल्ट और कुछ पानी जो कि यूज हो सकती है, लार्ज intestine उसको एब्जॉर्ब करती है, और बचा हुआ जो वेस्ट है वो रेक्टम में चला जाता है, जहां पे वो सेमी सॉलिड फेसेस के फॉर्म में स्टोर्ड रहता है, और फिर वो टाइम पे एनस के थ्रू बाहर निकल जाता है, जिसको बोलते हैं एजेशन। हमारी सिकार्डियन रिदम के हिसाब से टाइम फिक्स हो जाता है कि किस किस समय पे ये एक्सक्रीशन या एजेशन होगा। <clears throat> ठीक है, <clears throat> आई होप आपको चीजें समझ में आ रही हो। यहाँ पे stomach से रिलेटेड एक बहुत अच्छा फैक्ट है, Alex Saint Martin shotgun wound. ठीक है, एक पर्सन थे जिनको एक शॉटगन का वाउंड लगा था, अंदर आपको stomach नजर आ रहा है। कुछ शॉटगन का वाउंड कुछ ऐसी जगह पे लगा है कि अंदर की तरफ आपको stomach दिख रहा है। तो भाई <clears throat> ये stomach कैसे काम करता है, इसको पहली बार कैसे आइडेंटिफाई किया गया? तो पहली बार वर्किंग ऑफ द stomach को डिस्कवर किया एक स्ट्रेंज एक्सीडेंट में। 1822 में क्या हुआ, एलेक्सिस सेंट मार्टिन नाम के एक इंसान को एक शॉटगन से गोली लग गई और बुलेट ने उसकी चेस्ट वॉल को डैमेज कर दिया, उसके होल stomach में एक होल बन गया। तो एक American army doctor William Beaumont के पास आया गया, विलियम ब्यूमोंट ने उस इंसान को बचा लिया, लेकिन वो होल प्रॉपरली क्लोज नहीं हुआ, उसको बैंडेज कर दिया गया। फिर ब्यूमोंट ने एक दिन जब उस होल के थ्रू देखा तो उसने stomach के अंदर देखा, उसने देखा कि stomach लगातार खाने को चर्न कर रहा है, पीस रहा है। ठीक है, और उसने देखा कि stomach की जो वॉल्स हैं वो एक फ्लूइड रिलीज कर रही है, वो फ्लूइड खाने को डाइजेस्ट करने में मदद कर रहा है। और उसने ये भी देखा कि जो stomach का एंड है वो intestine में खुल रहा है। Only after the digestion of the food inside the stomach is completed. यानी stomach के अंदर जब फूड का digestion हो गया है तो फिर वो फूड एक स्मॉल intestine में एंट्री मारा। इतनी सारी चीजें उसने उस होल के थ्रू देखने की कोशिश की इस डॉक्टर ने, विलियम ब्यूमोंट ने। तो पहली बार ये पता चला मैनकाइंड को कि भैया अंदर stomach भी है, वो चर्न कर रहा है फूड को। धीरे धीरे जब साइंस आगे बढ़ेगी तो भैया बॉडी को खोल खाल के सब कुछ ही देख लेंगे। <clears throat> अब हम आगे बात करेंगे digestion in grass eating animals. जो एनिमल्स ग्रास खाते हैं उनके बारे में बात, जैसे काऊ हो गई, बफेलो हो गई, गोट हो गई, इनके बारे में बात करेंगे। आपने देखा होगा फ्रेंड्स, खासकर काऊ को या बफेलो को देखा होगा, अगर आप किसी तबेले में गए हैं, जब उनको खाना दिया जाता है तब तो वो च्यू कर ही रही होती है। जब उनके पास खाना नहीं भी होता और नॉर्मली बैठी तब भी उनका मुंह लगातार चबड़ चबड़ चल रहा होता है। और इस चीज के बारे में कभी-कभी लोग पूछते भी हैं कि भाई इनका मुंह क्यों चल रहा है बार बार जब इनके पास खाना भी नहीं है अभी। तो ऐसा होता क्या है? ऐसा होता यह है कि जब पहले उनको खाने के लिए ग्रास दी जाती है तो एक काउज या बफेलोस क्या करती है कि वो ग्रास को लील जाती हैं और उनके stomach में एक पार्ट होता है र्यूमन, वहां पे उसको स्टोर कर लेती है उस ग्रास को। और यहां पे जो फूड है वो पार्टली डाइजेस्ट होता है उस र्यूमन में और कड के फॉर्म में स्टोर हो जाता है। और बाद में ये कड वापस आता है इन गाय या बफेलो के माउथ में स्मॉल लम्प्स, और छोटे-छोटे लम्प्स में एनिमल इनको च्यू करता रहता है। इस प्रोसेस को आप बोलते हो र्यूमिनेशन और इन एनिमल्स को बोलते हो आप ruminants. मतलब घास पहले उन्होंने खाई, उसको तुरंत नहीं बचाया, उसको पहले थोड़ा बहुत खा पी के उसको र्यूमन तक लेके गए, र्यूमन में वो पार्टली डाइजेस्ट हुआ, कड के फॉर्म में आया, फिर वो कड वापस उस जानवर के मुंह में आया थोड़े थोड़े फॉर्म में, और थोड़े थोड़े फॉर्म में जानवर उसको चबा रहा है, पचा रहा है और फिर उसको खा रहा है। तो इस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं र्यूमिनेशन और इन जानवरों को बोलते हैं ruminants. यानी कि जो पहले खाने को अपने बॉडी किसी बाग में स्टोर कर लेते हैं और फिर धीरे धीरे बाद में उस खाने को वापस मुंह में लाके पचाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे <clears throat> पहेली का एक सवाल है कि Paheli wants to know why these animals can not chew food properly at the time they take in. जिस समय पे वो लेते हैं फूड को उस समय पे क्यों नहीं च्यू कर पाते हैं? क्या उस फूड में ऐसा कुछ है जो उस समय पे नहीं पच सकता? फिर Boojho wants to know why we can not digest cellulose like the cattle do. Boojho जानना चाहता है कि भाई हम लोग सेल्यूलोज को क्यों नहीं डाइजेस्ट कर पाते हैं और ये जो काउज हैं, जो बफेलोज हैं, ये सेल्यूलोज को कैसे डाइजेस्ट कर लेती हैं। आप देखो फ्रेंड्स, जो घास की बफेलोज गाय खाती है ना, आप नहीं उसे बचा पाएंगे। क्यों नहीं बचा पाएंगे? क्योंकि उसके अंदर होता है सेल्यूलोज। ठीक है, <clears throat> तो ये जो ग्रास ये गायस खाती है ना, this is rich in cellulose and cellulose is a type of carbohydrate in ruminants. जो ruminants होते हैं, कैटल, डियर, गाय, भैंस, इनके र्यूमन में कुछ बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, और ये बैक्टीरिया सेल्यूलोज को पचाने में एफिशिएंट होते हैं। इसीलिए कुछ ruminants, जो कुछ जानवर हैं जो कि ruminants हैं, वही आपका सेल्यूलोज को पचा सकते हैं। एनिमल्स, सॉरी ह्यूमंस और कुछ एनिमल्स जो कि ruminants नहीं है वो सेल्यूलोज को डाइजेस्ट नहीं कर सकते। यहां पे देखिए गाय का स्ट्रक्चर बना हुआ है, गाय घास खा रही है, पहले वो घास र्यूमन में गई, र्यूमन में वो स्टोर हुई, वहां पे हल्का फुल्का पार्शियली डाइजेस्ट हुई, फिर वो वापस आई गाय के मुंह में, गाय पचाते रहे और फिर वो फिर उसके बाकी एक्सक्रीटरी सिस्टम में गया। तो ये ruminants होते हैं और ruminants के अंदर एक खास ताकत होती है कि वो घास के अंदर, ग्रास के अंदर जो सेल्यूलोज है उसको पचा लेता है। नॉर्मल ह्यूमन बींग्स उस सेल्यूलोज को पचा नहीं पाते हैं। तो यहाँ पे आपको पहेली की सवाल का जवाब मिल गया कि भाई ये पहली बार में खाना क्यों नहीं खा रहे हैं, इसलिए नहीं खा रहे हैं क्योंकि सेल्यूलोज को पचाना है और सेल्यूलोज को पचाने के लिए उसके र्यूमन के अंदर बैक्टीरिया है, इसलिए ruminants में र्यूमन तक खाना जाना जरूरी है और वहां पे उस खाने पे बैक्टीरिया जब एक्ट करेंगे तभी वो खाना पचेगा। <clears throat> अब हम आगे बात करेंगे डायरिया की। कभी-कभी आपने देखा होगा कि फ्रेंड्स जो आपकी पॉटी है काफी वाटरी हो जाएगी, ठीक है, नॉर्मल फॉर्म की नहीं रहेगी, तो उसको बोला जाता है डायरिया। डायरिया नॉर्मली कभी-कभी इन्फेक्शन से हो जाता है, फूड पॉइजनिंग से हो जाता है, आपने कुछ खराब खा लिया हो या ज्यादा खा लिया हो तो पेट खराब हो गया हो, या ज्यादा तेल वाला आइटम खा लिया हो, या कोई ऐसी चीज खा ली हो जो आपको पेट को सूट नहीं कर रही है। ये चीज बहुत कॉमन है, चिल्ड्रंस में बहुत होती है इंडिया में, कभी-कभी फैटल हो सकती है क्योंकि कभी-कभी ज्यादा प्रॉब्लम सीवियर हो गई तो बहुत ज्यादा वाटर लॉस हो जाता है, तो वाटर के साथ साथ सॉल्ट लॉस हो जाते हैं, इसलिए वाटर और सॉल्ट लॉस एक लिमिट से ज्यादा फैटल होता है ह्यूमन बॉडी के लिए। इसीलिए डायरिया को कभी निग्लेक्ट नहीं करना चाहिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो डॉक्टर से कंसल्ट करिए और पेशेंट को बहुत सारा बॉइल्ड और कूल्ड वाटर दीजिए जिसमें शुगर और सॉल्ट मिला हुआ हो। इसको नॉर्मली ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशंस भी बोलते हैं। ओरल रिहाइड्रेशन के पैकेट्स ग्रीन कलर के पैकेट में दुकानों में बिकते हैं, लोग नॉर्मली खाते भी हैं जब आपका बहुत ज्यादा तबीयत खराब हो। <clears throat> जब देखोगे आपको बहुत ज्यादा डायरिया की प्रॉब्लम है, बॉडी सही नहीं हो रही है, तो नॉर्मल केस में आपको ओआरएस दिया जाता है और दलिया खाने को दिया जाता है या खिचड़ी खाने को दिया जाती है जो कि पानी जैसी होती है, तुरंत पच जाए।
ठीक है, आगे बात करते हैं <clears throat> कि कुछ एनिमल्स होते हैं जैसे हॉर्सेज हो गए, रैबिट हो गए, इनके अंदर एक सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको आप बोलते हो caecum, C A E C U M, जो कि oesophagus और स्मॉल intestine के बीच में होता है। oesophagus और स्मॉल intestine के बीच में, ठीक है। तो ये oesophagus और स्मॉल intestine होगी जो जानवरों में, इसके बीच में ये बना है आपका कैकम। <coughs> यहां दिख रहा है, ये कैकम है। अब the cellulose of the food is digested here by the action of certain bacteria which are not present in humans. तो इस कैकम में जो सेल्यूलोज है फूड का वो यहाँ पे डाइजेस्ट होता है। कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो सेल्यूलोज को डाइजेस्ट कर सकते हैं और वो बैक्टीरिया ह्यूमंस के पेट में नहीं होते। तो हमने यहाँ पे देखा फ्रेंड्स कि एनिमल्स के पास digestive system होता है, बट बहुत सारे ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनके पास digestive system नहीं है, छोटे एनिमल्स होते हैं, उनके पास ना माउथ है ना digestive system है, तो वो अपना खाना कैसे खा रहे हैं और अपना खाने को इजेक्ट, अपने वेस्ट प्रोडक्ट्स को कैसे इजेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग अमीबा में देखेंगे फीडिंग और digestion कैसे हो रहा है। इस फिगर में बस ये देखने की कोशिश कीजिए कि एक फूड पार्टिकल यहां से घुस रहा है और ये वेस्ट यहां से निकल रहा है। तो इजेस्टेड वेस्ट, फूड पार्टिकल का इंजेक्शन यहां दिखाया गया है और इजेस्टेड वेस्ट निकलने का तरीका यहां दिखाया गया है। जैसा घुसने का तरीका है कुछ कुछ वैसा ही निकलने का तरीका भी यहां नजर आएगा। तो क्या कहते हैं, अमीबा एक माइक्रोस्कोपिक सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म है, पॉन्ड वाटर में मिलता है। इसके पास एक सेल मेम्ब्रेन है, बाहर की तरफ आपको एक सेल मेम्ब्रेन नजर आ रही है। एक राउंडेड डेंस न्यूक्लियस है, ये रहा आपका राउंडेड डेंस न्यूक्लियस, और बहुत सारे स्मॉल बबल लाइक वैक्यूल्स हैं इसके साइटोप्लाज्म में। तो ये छोटे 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 वैक्यूल्स आपको नजर आ रहे हैं। अब अमीबा रेगुलरली अपने शेप को चेंज करता है, ये जो शेप है कभी इधर खिंच जाएगा कभी इधर सिकुड़ जाएगा, इस तरीके से इसका शेप चेंज होता रहता है। और कभी-कभी ये अलग-अलग प्रोजेक्शंस बनाता रहता है, कभी एक लंबा प्रोजेक्शन एक साइड पे बना देगा, कभी एक साइड पे बना देगा। इन प्रोजेक्शंस बनाने के प्रोसेस को, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बनाने के प्रोसेस को बोलते हैं स्यूडोपोडिया। स्यूडोपोडिया को false feet for movement and capture of food भी कहा जाता है। मतलब इस स्यूडोपोडिया यानी फॉल्स फीट फॉर मूवमेंट से आप ये अपना खाना भी कैप्चर करते हैं। यहां देखिए इसने फॉल्स फीट ऑफ मूवमेंट किया, एक छोटा सा गैप बन गया, उस छोटे से गैप से इस खाने को ये अपने अंदर इंजेक्ट करेगा, तो इसका खाना भी माइक्रोस्कोपिक होगा जब ये खुद ही माइक्रोस्कोपिक है। तो this amoeba feeds on some microscopic organisms. जब इसको लगता है कि ये फूड चारों तरफ है, आसपास है, तो वो अपने स्यूडोपोडिया को बाहर भेजता है और उस फूड पार्टिकल को चारों तरफ से घेर के अपने अंदर खींच लेता है, और फिर वो फूड पार्टिकल फूड वैक्यूल में ट्रैप्ड हो जाता है। कहां पे आपको फूड वैक्यूल नजर आ रहे हैं? ये भी फूड वैक्यूल है, ये भी फूड वैक्यूल है, ये भी एक तरीके का फूड वैक्यूल है, ठीक है।
फिर इसके अंदर डाइजेस्टिव जूसेस निकलेंगे जो कि फूड वैक्यूल को पचाएंगे, एक्ट फूड पे एक्ट करेंगे, उसको छोटे-छोटे भागों में तोड़ देंगे, डाइजेस्टेड फूड एब्जॉर्ब हो जाएगा। फिर इस एब्जॉर्ब डाइजेस्टेड फूड को ग्रोथ में, मेंटेनेंस में, मल्टीप्लिकेशन में इस्तेमाल किया जाएगा और अनडाइजेस्टेड फूड को वैक्यूल के थ्रू ही बाहर निकाल दिया जाएगा। कैसे बाहर निकाला जा रहा है आपको दिखा चुका हूं मैं। ये देखिए इस तरीके से चीज ऐसे ऐसे पास आती जाएगी और यहाँ पे अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर निकाल दिया जाएगा। सब कुछ माइक्रोस्कोपिक लेवल पे हो रहा है, हमें अपनी आंखों से ये चीजें कभी नजर नहीं आ सकती। देखने में बहुत सिंपल लग रही है बट बहुत ही कॉम्प्लेक्स तरीके से पूरा फिनोमिना होता है। तो basically the basic process of digestion of food and release of energy is the same in all animals. हर तरीके के एनिमल, चाहे सिंगल सेलुलर एनिमल हो, चाहे माइक्रोस्कोपिक हो, चाहे बड़े हो, सब में एक ही तरीके से ज्यादातर जो बेसिक प्रोसेस है digestion का, कि आपने फूड खाया, एनर्जी को यूटिलाइज किया और खराब को बाहर फेंक दिया, ये सब में हो रहा है। आगे के चैप्टर्स में फ्रेंड्स आप देखेंगे कि ये भाई intestine में फूड पचने के बाद अलग-अलग पार्ट्स में, अलग-अलग बॉडी पार्ट्स में कैसे जा रही है। तो यहां पे हमने क्या-क्या चीजें समझी है, हमने एब्जॉर्प्शन के प्रोसेस को समझा है, एमिनो एसिड्स, आप प्रोटीन तोड़ेंगे तो अमीनो एसिड्स मिलेंगे, अमीबा के बारे में जाना, एसिमिलेशन, कैसे वो प्रोटीन्स, टूटे हुए प्रोटीन्स को हमने जोड़ के एक ऐसे प्रोटीन फॉर्म में लेके आए जो कि बॉडी के अंदर रिक्वायर्ड है। फिर बाइल, लीवर में गाल ब्लैडर से निकलता, बुक्कल कैविटी मुंह में थी, केनाइन दांत, सेल्यूलोज जो कि जानवर पचा पाते हैं, इंसान नहीं पचा पाते, digestion, egestion, fatty acid, food vacuole, gall bladder, इन सब के बारे में हमने सीखा। एक भी ऐसी चीज यहां पे नहीं है जो मैंने आपको नहीं समझाई है, ठीक है। अगर एक भी ऐसी आपको यहाँ पे दिख रही है तो ऑब्वियसली बात आपने लेक्चर को ध्यान से नहीं सुना। फिर एनिमल nutrition में क्या क्या न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट है, किस तरीके से आप खाने को अंदर ले रहे हो, किस तरीके से बॉडी आपकी यूटिलाइज कर रही है। जो ह्यूमन digestive system है, अगर डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की बात करेंगे तो वो होती है alimentary canal. उसमें अगर आप सीक्रेटरी ग्लैंड जैसे कि लीवर, पैनक्रियाज, इनको जोड़ देंगे तो पूरा का पूरा ह्यूमन digestive system बन जाएगा। इसमें buccal cavity, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine ending in rectum, anus, ये होते हैं। ये तो हो गया आपका alimentary canal जो कि डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है। और इसके अंदर आप मिला लीजिए डाइजेस्टिव ग्लैंड्स जो कि सीक्रेट करते हैं डाइजेस्टिव जूसेस, जैसे सलाइवरी ग्लैंड्स हो गया, लीवर हो गया, पेनक्रियाज हो गया, इनको मिला के जाएगा पूरा का पूरा digestive system. अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स में खाने के तरीके अलग-अलग हैं। Nutrition एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जिसमें पहले आप खाना को इंटेक करोगे, उसको पचाओगे, उसको न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करोगे, एसिमिलेट करके उसको यूजेबल फॉर्म में लेके आओगे न्यूट्रिएंट्स को, और फिर बचे हुए बेकार खाने को बाहर फेंक दोगे। फिर देखिए कार्बोहाइड्रेट्स का digestion स्टार्च की तरह बक्कल कैविटी में शुरू हो जाता है। फिर digestion of protein, protein का digestion शुरू होता है stomach में, जो बाइल सेक्रीट करता है लीवर, जो पैनक्रियाटिक जूस सेक्रीट करते हैं पैनक्रियाज, और जो डाइजेस्टिव जूस सेक्रीट होता है from the inner line of intestinal wall, ये फूड के सारे कंपोनेंट्स के digestion को कंप्लीट करता है स्मॉल intestine में, और फिर स्मॉल intestine से डाइजेस्टेड फूड ब्लड वेसल्स में अब्सॉर्ब होगा और बहुत सारे विलीज होंगे, वो विलीज भी इसको एब्जॉर्ब करेंगे। तो absorb substances are transported to different parts of the body. Water and some salts absorb होंगे कहां पे? जो अनडाइजेस्टेड फूड है उसमें कुछ काम की चीजें जैसे कि कुछ सॉल्ट्स और वाटर को एब्जॉर्ब किया जाएगा लार्ज intestine में, और जो अनडाइजेस्टेड और अनएब्जॉर्ब्ड रेजिड्यूज है उनको बाहर निकल दिया जाएगा थ्रू एनस। पहले रेक्टम के पास जाके वो सेमी फेकल मैटर्स में स्टोर हो जाएंगे और समय समय पे सिकार्डियन रिदम के हिसाब से वो आपके एनस से निकल जाएंगे। अगर आप ग्रेजिंग एनिमल्स की बात करें जैसे कि काउज, बफेलोज, डियर, इनको बोला जाता है ruminants. ये खाना खाते हैं, अपने लीफी फूड को स्वॉलो कर लेते हैं, उसको र्यूमन में जाके स्टोर करते हैं, फिर र्यूमन में उस पर पार्टली digestion होता है, कड बनता है, कड वापस आता है, उसको फिर से च्यू करते हैं, फिर वो अंदर जाता है और इनके digestion प्रोसेस कंप्लीट होता है। अमीबा अपने फूड को डाइजेस्ट करता है विद फॉल्स फीट या स्यूडोपोडिया, और ये फूड डाइजेस्ट होता है फूड वैक्यूल में, और वही फूड वैक्यूल के थ्रू ये इजेस्ट भी हो जाता है। पूरा चैप्टर आपको बहुत ढंग से समझाया फ्रेंड्स, जितना ज्यादा डिटेल में हो सकता उतना डिटेल समझाया, इंक्विजिटिव माइंडसेट को लेके चला हूं। फिर भी अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियोस में कुछ कमी है, कुछ प्रॉब्लम है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के थ्रू बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करिए फ्रेंड्स। देखिए लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कर दें, क्योंकि यूट्यूब का एल्गोरिथम कुछ इस तरीके से काम करता है कि जिन वीडियोस पे ज्यादा लाइक्स, कमेंट्स और सब्सक्रिप्शन है वो उनको ही रिकमेंड करता है अपने प्लेटफॉर्म पे, अपने रिकमेंडेड वीडियोस में। अगर आप और कुछ नहीं कर सकते तो एटलीस्ट वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। लाइक का बटन दबाने में आपका कुछ भी नहीं जाने वाला है। तो thank you for watching this video, thank you for your time, have a great day.